Ms Word के Page layout टैब के अंदर अरेंज ब्लॉक क्या होता है दोस्तों? अरेंज ब्लॉक का ज्यादातर यूज हम इमेज, पिक्चर, शेप्स आदि के अंदर इसका यूज किया जाता है दोस्तों। हम उसके अंदर बताते हैं कि इमेज की Position क्या होगी, आपकी शेप्स की Position क्या होगी, वो आपके टेक्स्ट है उनके सामने आएगी या टेक्स्ट के पीछे रहेगी, या फिर हमारा टेक्स्ट सामने रहेगा, या फिर उनको सिलेक्ट कैसे किया जाता है, उनका अलाइनमेंट कैसे किया जाता है, शेप्स का ग्रुप कैसे तैयार किया जाता है तथा उन शेप्स को रोटेट कैसे किया जाता है, सभी के बारे में आज हम पूरा अरेंज ब्लॉक के अंदर पढ़ेंगे। तो दोस्तों जैसा कि मैंने आपसे वादा किया था कि हमारा आने वाला वीडियो पूरा अरेंज ब्लॉक के ऊपर रहेगा, तो आज मैं लेकर आया हूं आपके सामने अरेंज ब्लॉक का पूरा Step By Step पूरा वीडियो, जिसके अंदर मैं आपको पूरा Step By Step एक एक चीज को यहाँ पे Explain करने वाला हूं दोस्तों। तो दोस्तों आपसे रिक्वेस्ट है कि आप वीडियो को बिल्कुल भी स्किप मत करना, ध्यान से पूरा वीडियो देखना, उसके बाद में आपके अरेंज ब्लॉक के अंदर कोई भी समस्या नहीं रहेगी। तो चलिए दोस्तों फटाफट हम वीडियो को स्टार्ट करते हैं। देखिए दोस्तों अरेंज ब्लॉक के अंदर क्या क्या है, Position है, रैप टेक्स्ट है, Bring Forward है, सेंड बैकवर्ड है, Selection Pane है, Align है, Group है और रोटेट है। तो इनको देखिए दोस्तों, हम Step By Step देखते हैं इनको। तो इसके लिए हम एक बार क्या करते हैं, कुछ टाइप कर लेते हैं, जैसे equal R A N D rand, और हमने सिक्स पैराग्राफ ले लिए जैसे। अब देखो दोस्तों अब हम क्या करते हैं, अब हम देखो यहाँ पे क्लिक कर लेते हैं। देखो दोस्तों यहाँ पे एक बार आप देखो, मैं जूम करता हूँ स्क्रीन को, आप देखो यहाँ पे कोई भी ऑप्शन देखो, Position, wrap text, bring forward, bring backward, ये देखो सभी दोस्तों क्या हो रहे हैं, व्हाइट हो रहे हैं, मतलब ये कोई भी ऑप्शन अभी वर्क नहीं कर रहा दोस्तों। ये वर्क कब करेगा दोस्तों, ये यहाँ पर जो आपका अरेंज ब्लॉक है, ये जो अरेंज ब्लॉक है ये किस पे वर्क करता है दोस्तों, आपको मैं बता दूं दोस्तों, जो अरेंज ब्लॉक होता है ना वो आपकी पिक्चर्स और आपके क्लिप आर्ट्स या आपकी शेप्स के ऊपर वर्क करता है। तो उनको एडजस्ट करने के लिए हम किसका यूज करते हैं, अरेंज ब्लॉक का यूज करते हैं। तो अब देखो दोस्तों इसके लिए हमें एक पिक्चर लेनी पड़ेगी यहाँ पे, तो यहाँ पे इंसर्ट पे जाएंगे और इंसर्ट से हम कहाँ जाएंगे, क्लिप आर्ट के अंदर चले गए। क्लिप आर्ट से हम कहाँ जाएंगे दोस्तों, यहाँ पे जैसे गो पे क्लिक कर देते हैं हम। गो पे क्लिक करते हैं देखो दोस्तों हम नीचे हमारे पास कई अलग अलग तरह के शेप्स आ चुके हैं। जो भी आपको शेप यहाँ से चाहिए आप उस शेप को यहाँ से ले सकते हो दोस्तों। जैसे मैंने यहाँ से दोस्तों जैसे ये शेप उठा लिया। अब आप इस शेप को आप अपने हिसाब से छोटा या बड़ा एडजस्ट कर सकते हो दोस्तों। जैसे हमने इसको ये एडजस्ट कर लिया, आप यहाँ से इसको उठा के यहाँ बीच में भी ला सकते हो, जैसे यहाँ ले आया मैं तो ये आगे पीछे हो गए। तो इस तरीके से दोस्तों आप इसको सेट कर सकते हो। फिर आप देखो जैसे मैं इसको क्लोज कर देता हूँ यहाँ से। अब देखो Position देखो वर्क करने लगे। अब जैसे हमने यहाँ पे कोई क्लिप डाल लिया, हमने कोई शेप बनाई या कोई हमने पिक्चर डाली, डालते हमारे ये ऑप्शन वर्क करने लग जाते हैं, क्योंकि अरेंज ब्लॉक ही पूरा किस पे वर्क करेगा, पिक्चर, शेप्स और क्लिप आर्ट पे पूरा वर्क करता है। तो जैसे देखो Position पे आते हैं, Position पे आते हैं क्या लिखा हुआ है, इन लाइन विद टेक्स्ट, मतलब इसके साथ साथ क्या रहेंगे आपके टेक्स्ट भी रहेंगे। देखो दोस्तों आगे पीछे टेक्स्ट आ रहे हैं। फिर दूसरा क्या हमारे पास, दूसरे पे जाते देखो क्या लिखा हुआ है, Position in top left with square text wrapping, मतलब क्या कहेगा, इसकी Position कहाँ रहेगी, टॉप लेफ्ट के अंदर रहेगी, मतलब पेज के टॉप के अंदर और लेफ्ट साइड के अंदर रहेगी। देखो दोस्तों आ गई। दूसरा हमारे पास क्या कह रहा है कि आपको टॉप के अंदर कहाँ चाहिए, सेंटर में चाहिए, तो ये टॉप के अंदर सेंटर में आ गया, जिसके दोनों साइड में क्या रहेंगे, टेक्स्ट रहेंगे। एक बार इन टेक्स्ट को हम क्या कर लेते हैं, जस्टिफाई कर देते हैं, कंट्रोल ए और सिलेक्ट किया, फिर हम कंट्रोल जे से क्या कर देंगे, इसको जस्टिफाई कर देंगे दोस्तों। अब देखो इक्वल आ रही है दोनों साइडों से। फिर हम क्या करेंगे, आगे जाएंगे, टॉप राइट कॉर्नर के अंदर चला गया। फिर आप कहोगे नहीं मेरे को तो कहाँ चाहिए, मिडल के अंदर चाहिए लेफ्ट में, तो ये आ गया। फिर आप कहोगे मेरे को मिडल में सेंटर में चाहिए, ये आ गया।
ये राइट में आ गया आपका। फिर आप कहोगे नहीं मेरे को तो बॉटम में चाहिए, तो ये देखो दोस्तों बॉटम में आ गया, बॉटम लेफ्ट में आ चुका है। फिर आपको बॉटम सेंटर के अंदर चाहिए तो ये आ गया, बॉटम राइट के अंदर चाहिए तो आपका ये आ गया। तो ये दोस्तों इस तरीके से आप इनको जो हमारी जो पिक्चर थी उस पिक्चर की Position को आप कैसे सेट कर सकते हो वो बताएगा कौन हमें, Position ऑप्शन बताएगा कि आप अपनी पिक्चर की जो Position है उसको किस हिसाब से आप सेट कर सकते हो। हमने नॉर्मली इसको क्या कर दिया, ऊपर ले आए इसको। अब देखो दोस्तों उससे आगे बढ़ते हैं तो हमारे पास क्या आता है, wrap text, change the way text wraps around the selected object. मतलब सिलेक्टेड जो ऑब्जेक्ट है ना इसके चारों तरफ हमारा टेक्स्ट कैसे आएगा वो देखो ये हमें बताएगा। तो इसके लिए हम इसको देखो थोड़ा सा यहाँ रख देते हैं एक बार। फिर देखो रैप टेक्स्ट पे गए और क्या हुआ, इनलाइन फिर टेक्स्ट में आ गए तो ये स्टार्टिंग में ले आया इसको। फिर हम कहें स्क्वायर के अंदर ले आओ इसको, तो ये देखो जैसे यहाँ ले आओ एक बार, तो देखो चारों तरफ डाटा आ रहे हैं। फिर क्या करोगे आप, टाइट, टाइट का मतलब यहाँ आगे पीछे भी डाटा रहेंगे। देखो थोड़ा सा ये देखो डाटा इस लाइन को क्रॉस कर रहे हैं, अंदर आने की कोशिश कर रहे हैं टाइट के अंदर। जो टेक्स्ट है वो जहां भी टेक्स्ट को एडजस्ट होने की जगह मिल रही है वहां टेक्स्ट एडजस्ट होने की कोशिश कर रहा है दोस्तों। फिर उसके बाद में थ्रो, देखो फिर थ्रो में क्या है, थ्रो और हमारा जो टाइट है वो लगभग सेम होता है दोस्तों। फिर उसके बाद में देखो दोस्तों हमारा क्या था, टॉप एंड बॉटम, जो पिक्चर है उसके टेक्स्ट का क्या रहेंगे, ऊपर और नीचे रहेंगे दोस्तों। फिर बिहाइंड टेक्स्ट, अब हमारी जो पिक्चर है ना उसके आगे टेक्स्ट आ चुकी है, पिक्चर कहाँ जा चुकी है, हमारी पीछे जा चुकी है। देखो हमें टेक्स्ट दिखाई दे रहे हैं पूरे, अगर आपको नहीं दिखाई दे रहे तो देखो एक बार मैं जूम कर देता हूँ स्क्रीन को। ये देखो दोस्तों दिखाई दे रहे हैं आपको टेक्स्ट, पिक्चर हमारी कहाँ जा चुकी, बैकग्राउंड में जा चुकी, पीछे जा चुकी, इसके किसके टेक्स्ट के बैक में जा चुकी। ठीक है दोस्तों, अब हम इससे आगे बढ़ते हैं तो हमारे पास दूसरा क्या आता है, इन फ्रंट ऑफ टेक्स्ट, मतलब ये टेक्स्ट के फ्रंट में आ जाएगी, टेक्स्ट इसके पीछे रहेगा जो कि हमें दिखाई नहीं देगा दोस्तों। ये अब देखो दोस्तों इसके पीछे से जो टेक्स्ट जा रहा है वो हमें दिखाई नहीं दे रहा है। फिर क्या आता है, एडिट रैप पॉइंट्स, मतलब इसके रैप के जो पॉइंट्स है ना उनको आप कैसे एडिट कर सकते हो। जैसे ये है, इसको मैं नीचे और खींच देता हूँ दोस्तों, जैसे ये कर दिया, इधर से इसको बढ़ा दिया, इधर से इसको मैंने बढ़ा दिया। ये आप जहां भी जैसे जैसे आप साइड में क्लिक करो, ये देखो इनको आप जैसे भी इन रैप पॉइंट्स को जैसे भी आप एडजस्ट करना चाहते हो वो कर सकते हो दोस्तों। अब हमने वापस इसको सेलेक्ट किया, ये हमारा पूरा हो चुका। अब आपको मोर लेआउट ऑप्शन क्या होते हैं जिनके अंदर आप इनकी साइज को कर सकते हो, जैसे बोथ साइड या फिर लेफ्ट के अंदर है ना उसकी साइज क्या कर देते हैं, इंक्रीज कर देते हैं। जैसे देखो मैं इंक्रीज कर रहा हूं दोस्तों, अब लेफ्ट वाली साइज देखना इंक्रीज हो जाएगी पूरी, ये देखो बढ़ गई, स्पेस बढ़ा दिया हमने, ये था। फिर उसके बाद में दोस्तों आगे चलते हैं, हमारे पास क्या आता है, Bring Forwardऔर सेंड बैकवर्ड। इसके लिए हम कुछ शेप्स बना लेते हैं दोस्तों। देखो जैसे यहाँ पर आए हम और कहाँ गए, इंसर्ट में गए और वहां से हमने शेप्स ले ली, जैसे ये हमने शेप ले ली, जैसे ये हमने शेप ले ली। अब देखो दोस्तों इस शेप पे जैसे मैं दूसरी कोई शेप डाल देता हूँ, जैसे ये शेप लगा दी मैंने और एक शेप और ले ली। जैसे देखो दोस्तों पहले इसमें कलर फिल कर देते हैं, नीचे वाली के अंदर अलग कलर फिल दे देते हैं और अब हम एक अलग शेप ले लेते हैं, इसमें अलग कलर हो गया। अब हमारे पास कितनी शेप आ चुकी है, तीन शेप आ चुकी है दोस्तों। देखो अब हम कहाँ जाएंगे, अरेंज ब्लॉक के अंदर जाएंगे और देखो अरेंज ब्लॉक में क्या है, Bring Forward. तो Bring Forward के अंदर क्या होगा, ये फॉरवर्ड में आ जाएगी, तो फॉरवर्ड में ऑलरेडी है ये। देखो सेंड बैकवर्ड, सेंड बैकवर्ड में क्या होगी, ये एक एक Step By Step बैक में जाएगी, पहले इस एरो के बैक में जाएगी, फिर इस नीचे वाले की शेप के बैक में चली जाएगी। देखो दोस्तों ये देखो Step By Step जा रही है, ये देखो अब पूरी चली गई। अब आप करोगे फ्रंट में लेके आओ तो Step By Step आएगी फ्रंट में, ये देखो इस तरीके से। फिर आप कहते हो नहीं मुझे तो क्या है एक साथ इसको बैक में लेके जाना है, तो सेंड टू बैक है यहाँ पे। देखो दोस्तों इस एरो साइन पे क्लिक करेंगे ना तो क्या आएगा, सेंड टू बैक। ये देखो दोस्तों एक साथ चली गई पूरी बैक में। फिर आप कहोगे Step By Step नहीं, मेरे को तो एक साथ ही फ्रंट में लाना है, तो कहाँ जाएंगे, Bring Forward पे जाएंगे और इस एरो पे क्लिक करेंगे और ब्रिंग टू फ्रंट के ऊपर क्लिक करेंगे। ये देखो दोस्तों आ गई हमारी फ्रंट के अंदर। फिर आप कहोगे ये जो एक ऑप्शन हो रहा है वो है क्या, सेंड बिहाइंड टेक्स्ट, ये क्या होता है? तो इसके लिए देखो दोस्तों मैं आपको बताता हूँ। जैसे हम एक शेप यहाँ बना लेते हैं, जैसे एक शेप मैंने यहाँ बना दी, ये शेप बना दी, जैसे थोड़ा सा इसकी साइज को इंक्रीज कर देते हैं। अब देखो दोस्तों जैसे आपको क्या है कि मैं जो ये शेप बनाई है ना, अब इस शेप को क्या लेके जाऊं, बैकवर्ड के अंदर लेके जाऊं। तो देखो दोस्तों सेंड बैकवर्ड और फॉरवर्ड दोनों ही यहाँ वर्क नहीं कर रहे हैं, क्योंकि ये किस पे, शेप पे वर्क करते हैं, टेक्स्ट पे वर्क नहीं करते हैं। तो इसके लिए क्या करेंगे, यहाँ इस एरो पे क्लिक करेंगे, सेंड बिहाइंड टेक्स्ट, मतलब इसको भेजना है कहाँ पे, टेक्स्ट के पीछे भेजना है। अब देखो दोस्तों आपको टेक्स्ट दिखाई दे रहा है, ये देखो दोस्तों टेक्स्ट ऊपर आ चुका, जो शेप थी हमारी वो कहाँ जा चुकी, टेक्स्ट के पीछे जा चुकी दोस्तों। उसके अपोजिट जैसे हमारे पास क्या आता है, Bring Forward के अंदर क्या है, bring in front of text. ये क्या करेगा, टेक्स्ट के फ्रंट में किसको ले आएगा, हमारी शेप को ले आएगा और टेक्स्ट हमें दिखाई नहीं देगा फिर। ये देखो दोस्तों अब आ गई फ्रंट में, अब टेक्स्ट दिखाई नहीं दे रहा हमें। तो ये होता है दोस्तों क्या हमारा Bring Forward और Bring backward दोस्तों। फिर उसके बाद में चलते हैं हमारे पास क्या आता है, Selection Pane आता है दोस्तों। Show the selection pane to help selected individual objects and to change their order and visibility. अभी क्या करें आपको, जो हमारी जो शेप्स है ना इनको सिलेक्ट करने की बात बता रहा है। तो देखो दोस्तों इसके लिए हम क्या करते हैं, कुछ शेप्स बना लेते हैं। एक बार हम इसको क्या करते हैं, कंट्रोल एस से सिलेक्ट किया और डिलीट कर देते हैं, क्योंकि कई शेप बन चुकी है ऑलरेडी स्क्रीन के ऊपर, तो कंफ्यूजन की Position आ रही है दोस्तों। ये देखो, तो देखिए दोस्तों जैसे हमने यहाँ पे equal R A N D rand और ब्रैकेट के अंदर जैसे हमने फाइव पैराग्राफ्स ले लिए और एंटर की प्रेस कर दिया दोस्तों। अब देखो दोस्तों यहाँ पर हम क्लिक करते हैं, हमें करना क्या था, Selection Pane को चेक करना है। तो हम Selection Pane के लिए क्या करते हैं, हम कुछ शेप्स बना लेते हैं। जैसे यहाँ पे हमने इंसर्ट पे गए और इंसर्ट से हमने यहाँ पे कुछ शेप्स बना ली, जैसे हमने ये बना दिया और फिर और शेप बना ली हमने, जैसे ये शेप बना ली। अब देखो दोस्तों ये शेप्स है जिसके ऊपर आप वर्क ऑलरेडी कर चुके हो कि बिहाइंड या फिर फ्रंट के अंदर लाना ले जाना, वो सभी आप कर चुके हो। अब हमें करना क्या है, इसको सिलेक्ट करना है। तो Selection Pane के ऊपर जैसे हम क्लिक करेंगे तो देखो Selection Pane खुल के आता है हमारे पास राइट के अंदर। ये देखो दोस्तों जिसके अंदर राइट एरो सिक्स है और एक फाइव पॉइंट स्टार है। अब देखो ये दोनों हमारे पास है। अब देखो दोस्तों जैसे आप इसको, आप चाहो तो इनको दोनों को हाइड कर सकते हो यहाँ से। ये देखो दोस्तों, ये देखो दोस्तों जैसे यहाँ से आप एक को हाइड कर सकते हो, दूसरे को भी हाइड कर सकते हो, दोनों को आप रख भी सकते हो। अब इनमें डिफरेंस क्या आता है दोस्तों वो देखो मैं आपको बताता हूँ। जैसे ये शेप है, इसको हम बैकवर्ड में ले जाते हैं, यहाँ से बैकवर्ड में चली गई। अब देखो दोस्तों ये देखो, आप माउस से उसके ऊपर क्लिक करते रहो, ये जो आपकी जो शेप थी ना ये सिलेक्ट नहीं हो रही है अब। तो इसके लिए हम क्या करेंगे, इसके लिए हम सिलेक्शन पे जाएंगे और सिलेक्शन पे जाने के बाद में देखो दोस्तों, तो इसके लिए हम किधर इधर क्लिक करेंगे। देखो इस साइड में हम क्लिक करेंगे इसके ऊपर, देखो आपको दिखाई नहीं दे रहा तो एक बार मैं स्क्रीन को जूम कर देता हूं। देखो यहाँ पे करेंगे राइट एरो सिक्स, ये करते ही देखो दोस्तों ये सिलेक्ट हो जाएगा ऑटोमेटिक। ये देखो हो गया दोस्तों सिलेक्ट। सिलेक्ट करने के बाद में आप इसकी Position को चेंज कर सकते हो, जैसे यहाँ से ऊपर नीचे आप ला सकते हो। वरना जब एक बार जब शेप हमारी है वो टेक्स्ट के बिहाइंड में चली जाती है ना, तो उसके बाद में हम उसको सिलेक्ट नहीं कर पाते हैं। तो उसको सिलेक्ट करने के लिए ही हमें Selection Pane का ऑप्शन दिया गया है, वरना दोस्तों डायरेक्ट हम ऐसे भी सिलेक्ट कर सकते हैं। ये देखो दोस्तों यहाँ से हमने कर लिया, इसको ले आते हैं। लेकिन आप अगर ऐसे चाहो तो इसको नहीं कर सकते हो आप, जो बिहाइंड टेक्स्ट की जा चुकी है ना जो शेप, उसको आप सिलेक्ट नहीं कर सकते हो माउस से आप। तो ये यूज था दोस्तों किसका, Selection Pane का। अब आगे बढ़ते हैं, हमारे पास क्या आता है, Align आता है दोस्तों। तो Align क्या होता है दोस्तों, Align देखो दोस्तों मैं आपको दिखाता हूं। देखो align the edges of multiple selected object, ये क्या करेगा, जो आपके सिलेक्टेड जो ऑब्जेक्ट है ना उनकी एजेस को क्या करेगा, Align करेगा। तो जैसे हमारे दो शेप है, इसको हम डिलीट कर देते हैं, एक शेप रख लिया हमने। इसका अलाइनमेंट अगर आपको सेट करना है तो आप क्या करोगे, इसको लेफ्ट, इसको सेंटर में, इसको आप राइट में ला सकते हो, इसको आप टॉप में ला सकते हो, इसको आप मिडल में, बॉटम में, जहां भी आप इसको लाना चाहो वो ला सकते हो दोस्तों। अब देखो दोस्तों उसके बाद में हमारे पास क्या आता है, डिस्ट्रीब्यूट हॉरिजॉन्टली। अब आपको हॉरिजॉन्टल तरीके से किस कैसे इसको डिस्ट्रीब्यूट करना है वो देखने के लिए एक बार हम इसके लिए हम क्या करते हैं, कंट्रोल ए से इसको सिलेक्ट किया और डिलीट कर लेते हैं। और यहाँ से हम जाते हैं शेप के अंदर, शेप से हम क्या लेते हैं, कुछ शेप्स ले लेते हैं। जैसे हमने ये शेप्स ले ली, इसको हमने व्हाइट कर दिया, इसको हमने देखो कॉपी करके चार हमने शेप बना दी दोस्तों। ये देखो अलग अलग ये चारों शेप ना तो इनके अंदर स्पेस इक्वल है, ना ही ये कोई अलाइनमेंट के अंदर है, ना ही ये हॉरिजॉन्टल है, ना ही वर्टिकल है, ये ऐसे ही बिखरी हुई है शेप्स हैं। इनको हमें क्या करना है, एक हॉरिजॉन्टल शेप के अंदर लाना है और इक्वल स्पेस के अंदर लेके आना है। तो इसके लिए हम क्या करेंगे दोस्तों, इनको सिलेक्ट करो। सिलेक्ट के लिए क्या करना पड़ेगा, शिफ्ट की को होल्ड करके रखो और माउस से क्लिक करते रहो दोस्तों। ये देखो दोस्तों हमारी सभी शेप्स सिलेक्ट हो गई। अब हम कहाँ जाएंगे, Page layout के अंदर जाएंगे और Align के अंदर जाएंगे और सबसे पहले किस पे क्लिक करेंगे, टॉप Align के ऊपर क्लिक करेंगे। ये देखो दोस्तों टॉप में आ चुकी शेप्स। अब दोस्तों क्या करोगे, अब आप कहां जाओगे, डिस्ट्रीब्यूट हॉरिजॉन्टली के अंदर। ये देखो दोस्तों मैं एक बार देखो अंडू करता हूं इसको और आप देखना दोस्तों हमारे पास कितनी शेप्स थी, चार। लेकिन यहाँ पे टॉप पे करते ही देखो ना तो इनके अंदर स्पेस इक्वल आ रहा है और ये देखो दोस्तों ये दो शेप आपस में ऊपर नीचे आ रही है, क्योंकि हमारे पास शेप फोर थी, ये कितनी आ रही है, थ्री आ रही है। तो इसके लिए क्या करेंगे, हम कहाँ जाएंगे, Align, और Align के अंदर कहाँ जाएंगे, डिस्ट्रीब्यूट हॉरिजॉन्टली। तो ये देखो दोस्तों करते ही देखो दोस्तों चारों क्या आ गई, हॉरिजॉन्टल के अंदर बिल्कुल इक्वल स्पेस है चारों के अंदर, और ऊपर से भी इक्वल है और नीचे से भी देखो इक्वल है। तो ये होता है हमारा क्या, डिस्ट्रीब्यूट हॉरिजॉन्टली। अब हमारे पास जस्ट उसके नीचे क्या आता है, डिस्ट्रीब्यूट वर्टिकली। तो इसके लिए देखो दोस्तों मैं आपको दोबारा इसको एक बार डिलीट कर देते हैं, कंट्रोल ए से सिलेक्ट किया, डिलीट कर लेते हैं और दोबारा इंसर्ट में गए और कुछ शेप लेते हैं। कंट्रोल से कॉपी किया, पेस्ट, जैसे हमने फोर शेप ले ली, ये ले ली, इधर ले ली, यहाँ ले ली, ये देखो दोस्तों सब आगे पीछे ली हमने। तो इनको सेट करना हमें, तो इसको क्या करेंगे, शिफ्ट की को होल्ड करो और इनको माउस से क्लिक करते रहो और ये देखो सिलेक्ट हो गई। अब हम क्या करेंगे, Page layout के अंदर जाएंगे और Page layout से कहाँ जाएंगे हम, Align के अंदर जाएंगे और इनका Align क्या कर दें, लेफ्ट के अंदर कर दें, क्योंकि हमें अब क्या करना है, वर्टिकल लेना है इनको। तो लेफ्ट के अंदर कर दिया। ये देखो दोस्तों ये दो शेप ऊपर नीचे आ चुकी है हमारी। अब हमें क्या करेंगे, इनको कहाँ जाएंगे, डिस्ट्रीब्यूट वर्टिकली। ये देखो दोस्तों वर्टिकल करते देखो बिल्कुल इक्वल आ चुका है स्पेस। तो ये होता है क्या, हमारा हॉरिजॉन्टल और वर्टिकल इनको सेट करना। फिर उसके बाद में देखो दोस्तों नीचे हमारे पास क्या आता है, align to top, align to margin, align select object. अभी जो हमारा पेज का, हमारी जो शेप्स का जो Align हो रहा था वो किसके अकॉर्डिंग हो रहा था, इन ऑब्जेक्ट्स के अकॉर्डिंग इसका Align कर रहे थे। अब हम क्या चाहते हैं कि हमें Align किसके अकॉर्डिंग करना है, पेज के अकॉर्डिंग हमें Align करना है। तो पेज पे हमने क्लिक किया, अब आपको कोई कुछ नहीं हुआ, अभी होगा। देखो हमने पेज Align जो है वो पेज के अकॉर्डिंग सेट कर दिया। अब देखना जैसे हम इसके ऊपर क्लिक करेंगे Align लेफ्ट करते ही कहाँ आएगा, ये पूरा लेफ्ट के अंदर आ जाएगा पेज के। ये देखो दोस्तों अब ये पूरा जो बॉर्डर पे आ चुकी है लाइन। फिर हम क्या चाहते हैं, राइट के अंदर लेके जाओ, राइट में आ गया, सेंटर में आ गया। ये जो Align हो रहा है अब ये किसके अकॉर्डिंग हो रहा है, पेज के अकॉर्डिंग हो रहा है। जैसे इसको टॉप में लेके जाओ। अब हम क्या चाहते हैं, अब हम चाहते हैं इसको किसके अकॉर्डिंग करें, मार्जिन के अकॉर्डिंग करें, कि मार्जिन के अकॉर्डिंग इसका हम अलाइनमेंट करें। तो पेज के मार्जिन के अकॉर्डिंग करें। जैसे मार्जिन पे क्लिक किया हमने, तो मार्जिन जैसे हमने इतना छोड़ रखा था उधर, तो ये यहीं तक आएगी शेप्स। जैसे देखो मैं इसके ऊपर करता हूँ लेफ्ट के अंदर, ये देखो दोस्तों इतना हमने मार्जिन छोड़ रखा था पेज का ऑलरेडी, तो उस मार्जिन के अकॉर्डिंग अब ये वर्क करेगा दोस्तों। तो उसके बाद में क्या है, उससे जस्ट नीचे चलते हैं, हमारे पास क्या आएगा, View grid lines. Grid line किस लिए होती है दोस्तों, ग्रिड लाइंस इसलिए आती है ताकि इनके बीच का जो स्पेस है ना वो हम मेंटेन कर पाए, हमें ये पता चल जाए हाँ कि वाकई में स्पेस है वो इक्वल आ रहा है या नहीं आ रहा। देखो दोस्तों ये शेप्स वगैरह के लिए यूज की जाती है ग्रिड लाइन्स। ये देखो, ये देखो one two three, three brackets आ रहे हैं, देखो वन टू एंड थ्री आ रहे हैं, वन टू, और देखो थ्री नीचे पूरा नहीं आ रहा तो ऊपर भी देखो थ्री वाला खाली पड़ा है, तो मतलब सबके अंदर स्पेस क्या आ रहा है, बिल्कुल इक्वल आ रहा है। तो ये इसको चेक करने के लिए हम किसको यूज करते हैं, ग्रिड लाइंस का यूज करते हैं। फिर उसके नीचे देखो ग्रिड की सेटिंग दी हुई है आपको। ग्रिड सेटिंग में क्या है, ग्रिड सेटिंग में देखो दोस्तों जैसे हॉरिजॉन्टल है, हॉरिजॉन्टल के अंदर हमने इसका स्पेस इंक्रीज कर दिया, मतलब ग्रिड का जो स्पेस है ना इंक्रीज और डिक्रीज करने के लिए हम किसको यूज करते हैं, ग्रिड की सेटिंग्स को यूज करते हैं। अब उससे आगे बढ़ते हैं, हमारे पास क्या आता है, ग्रुप्स आता है दोस्तों। ग्रुप क्या होता है दोस्तों, group object together so that they can be creating like a single object. ये क्या करेगा, ग्रुप के लिए दोस्तों हमें क्या करना पड़ेगा, सभी शेप्स को क्या करना पड़ेगा, पहले सिलेक्ट करना पड़ेगा। शिफ्ट की को होल्ड किया और माउस से हमने क्लिक कर दिया, सभी शेप्स हमारी क्या हो चुकी है, सिलेक्ट हो चुकी है। सिलेक्ट करने के बाद ही क्या करा, इनका ग्रुप बना दो एक आप। जैसे हमने इसके ऊपर क्लिक किया और ग्रुप पे क्लिक कर दिया हमने, क्लिक करते ही ये पूरी शेप्स क्या हो चुकी है, एक ही ग्रुप के अंदर हो चुकी है। अब इसको जिधर भी लेके जाना है सभी शेप्स क्या जाएंगी, ये देखो एक साथ जाएंगी, एक एक शेप्स नहीं जाएगी। देखो सभी जो शेप्स है वो क्या होगी, एक ग्रुप बन चुका है सभी का, इसलिए सभी क्या जाएंगी, एक ग्रुप के अंदर ट्रेवलिंग करेंगी। फिर उसके बाद में आता हमारा क्या, रोटेट आता है दोस्तों। रोटेट और फ्लिप the selection object. ये क्या करेगा, आपका जो सिलेक्ट जो ऑब्जेक्ट है उसको क्या करेगा, रोटेट करने का काम करेगा। जैसे इसको एक बार कंट्रोल एस से क्या करते हैं, कॉपी करते हैं और डिलीट कर देते हैं, और ग्रिड लाइंस को भी एक बार हटा देते हैं।
अब देखो यहाँ शेप में जाएंगे और यहाँ से हम किस पे जाएंगे, क्लिप आर्ट पे जाएंगे और क्लिप आर्ट से हम किस पे जाएंगे, गो पे कर देते हैं। कुछ क्लिप्स हम ले लेते हैं, जैसे ये ले ली हमने, और भी क्लिप्स है हमारे पास, जैसे हमने ये क्लिप ले ली। तो ये जैसे हमने कुछ क्लिप्स ले ली यहाँ से। अब हम जाते हैं कहाँ, Page layout के अंदर, और जाते हैं कहाँ पे, रोटेट के अंदर। मतलब इनको रोटेट करेगा वो। देखो दोस्तों इस एरो पे क्लिक करते हैं हम तो 90 डिग्री पे रोटेट करवा रहा है। देखो जैसे 90 पे करते हैं ये 90 पे रोटेट हो गई। जैसे इसके ऊपर करते हैं हम तो ये देखो दोस्तों इसको भी 90 डिग्री कर देते हैं। ये देखो दोस्तों ये हो गई। हम इसको वापस ये देखो और 90 पे कर दो और कर दो इसको। जैसे आप जो भी इसको करना चाहो वो कर सकते हो दोस्तों। फिर आप चाहते हो कि मेरे को क्या करना है, इनको फ्लिप करना है, तो ये देखो दोस्तों इस तरीके से घुमा सकते हो आप इनको। फिर हॉरिजॉन्टल करना है तो वैसे कर सकते हो आप इनको। फिर मोर रोटेशन ऑप्शन है, इसके अंदर आपके पास इसको रोटेट करने के और भी ऑप्शन आते हैं, जैसे ये देखो। फिर आप चाहते हो कि मेरे को रोटेट यहाँ से नहीं, मेरे को जैसे यहाँ पे आपने क्लिक कर रखा है, देखो यहाँ पे ये देखो राउंड साइन आया हुआ है। राउंड साइन आते ही आपको इसको पकड़िए, देखो अपने हिसाब से जैसे भी आपको करना है आप अपने हिसाब से इसको सेट कर सकते हो, जितना भी आपको इसको रोटेट करवाना है। देखो 360 डिग्री के एंगल पे पूरा रोटेट हो रही है इमेज। जैसे भी आपको इसको रोटेट करवाना है आप करवा सकते हो। जैसे ये इमेज हमारी यहाँ पे लेके आते ही देखो माउस को लाते ही माउस में राउंड का साइन आता है, इस राउंड साइन से आप जैसे ही देखो घुमाओगे, ये देखो पूरा 360 डिग्री के एंगल पे टर्न कर रहा है, घूम रहा है। यह तो आपके पास क्या रोटेट ऑप्शन आता है। रोटेट ऑप्शन से आप क्या करते हो, इसको पूरा रोटेट करवा सकते हो। तो दोस्तों ये था हमारा आज का क्या अरेंज ब्लॉक था। I hope दोस्तों अरेंज ब्लॉक के सभी ऑप्शन आपको पूरे समझ में आ गए होंगे। ठीक है दोस्तों, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद जय भारत।